हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके सामने पीजा सेंडवीच की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ तो इस आप बनाने के लिए देखे किस तरह से बनाते हैं सबसे पहले हम दो ब्रेड लेंगे ब्रेड पर हम मियोनीज लगाएंगे अच्छे से फिला लेंगे दूसरे ब्रेड पर भी मियोनीज लगा लेंगे और चारो तरप अच्छे से फिला लेंगे अब यह मैंने बहुत अच्छे से दोनों ब्रेडों पर मियोनीज लगा लिए है अब हम इसके पर आदा दा चमच पीजा टॉपिंग रखेंगे और इसे भी इसी तरह से फिला लेंगे अब ब्रेड पर चारो तरप अच्छे से मियोनीज को फिला लेंगे पूरे ब्रेड पर अब एक ब्रेड पर लगा लिए दूसरे पर भी इसी तरह से फिला लेंगे अब हम इस bread पर mozzarella cheese डालेंगे कद्दू कस करके ये मेरे पार dyes cheese है इसको अच्छे से bread पर फिला लेंगे उसके बाद हम इस पर vegetable रखेंगे जो भी आपको खानी पसंदो उसके साब से vegetable रखेंगे मैंने इसमें टमाटर प्याज और शिम्ला मिर्ज काटके रखेंगे मैं इनको लगाऊंगी आप इसमें कोई भी vegetable लगा सकते हैं यूज कर सकते हैं अब एक एक पीस अच्छे से फैला देंगे और इसके पर हम थोड़ा सा मसाला डालेंगे अब ये मैंने इसके पर टमाटर शिम्ला मिर्ज और प्याज रख दिये हैं अब मैं इस पर हलका सा नमक डालूंगी अपने टेस्ट के साब से चीली फ्लैक्स ये भी डाल देंगे अब उपर से फिर से एक बार चीज की लेयर लगाएंगे अब इसके पर अच्छे से फिला देंगे चीज को और दूसरे ब्रैड को इसके पर उल्टा रखेंगे इसी तरह से हमें सभी ब्रैड तयार करने हैं अब हम तबा लेंगे तबे पर थोड़ी सी चिकनाई लगाएंगे और इसके पर सेंड़िच को रख देंगे इस सेंड़िच को हम लो फिलेम पर ही बनाएंगे क्योंकि अगर हम हाई फिलेम से बनाएंगे तो ये चीज मेल्ट नहीं होगी दोनों से चिकनाई लगा लेंगे अब हम इसे कवर कर देंगे जिसे की भाप से इसकी जो चीज है वो सारी मेल्ट हो जाएं अब हम इसे एक बार पलट देंगे और फिट से कवर कर देंगे फिट से कवर कर देंगे और लो मीडियम फिलेम पर ही इसे में क्रस्पी होने तक सेकना आएं एक दो बार इसी तरह से अलट पलट करते हुए ड़क के सेकेंगे अब इसकी चीज मेल्ट होने लगी है एक बार फिर से पलट देंगे और फिर से मैं इसे कवर कर दूँगी अब ये मैंने फिर से कवर कर दिया है और ये बिल्कुल लो फ्लेम पर बना रही हूँ लो मीडियम पर अब हम इसे फिर से पलट देंगे अब इसकी चीज बिल्कुल मेल्ट हो गई है अब हम इसे कवर नहीं करेंगे सिर्फ ऐसे ही बिल्कुल क्रस्पी कर लेंगे इसी तरह से हमें सभी सेंड्वीच बनाने है अब ये सेंड्वीच हमारा बहुत अच्छे से सिख गया है और crispy भी हो गया है इसे हम लगा निकालेंगे कट करेंगे अब मैं इसे सौस के साथ सर्व करूंगी यह sandwich हमारा बहुत त्यच्छे बन कर तैयार हुआ है अब ही हमारा पीज़ सेंडविच बन कर तयार हो गया है इसे हम सोंस, चेटनी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकती है किसी पाटी में बना सकती है, ब्रेकफास्ट में बना सकती है अब यह हमारा पीजर सेंडविच बनकर तयार हो गया है यह बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है थैंक्यू